नमस्कार दोस्तो टार्गेट विद पियस परिहार में आपका स्वागत है दोस्तो जैसा कि काफी दिन से आप लोग में जो पिछले वीडियो है उन वीडियो में पूछ रहे थे कि सर्य वीडियो 2015 की जो वेटिंग लिस्ट की चर्चा हो रही है आजकर कि हाई कोट से आदेश हो गया है और इसकी वेटिंग लिस्ट निकाली जाएगी तो दोस्तो उसके बारे में इनफॉर्मेशन है आज मैं जो वकील सहाब है जो इसके को देख रहे हैं और वह इलाहबाद में रहते हैं जाज टाउन में मेरे पास ही तो जनकारी यह मिली कि यह बात विल्कुल सही है कि आदेश हो गया है अभी आडर अपलूड नहीं हुआ है कुछ टेक्निकल कारण हो है उनकी वज़े से लेकिन हाँ यह बात सही है कि मेरी उनसे इस बारे में ब्यापक चर्चवी है कि वीडियो 2015 की वेटिंग लिस्ट निकाली जाएगी और वह एक अलग बात है कि एक ही न अब इन लोगों को जो पिछली हैं पिछली भरतियां हैं जिनके रिजल्ट आ चुके हैं तो उनके भी अब इस केस की अधार पर वेटिंग लिस्ट निकालनी पड़ेगी इलहाबद हाई कोड ने एक आधेस लगवक तीन महीने पहले दिया था समिच्छा अधिकारी साइक समिच्छा अधिकारी 2013 के बारे में कि उसकी वेटिंग लिस्ट निकाली जाए तो उसका प्रोसेस अभी चल रहा है उसी तरीके से यह वीडियो का 2015 का लोगों ने यह केस ज हो गया है तो यह बहुत अच्छी ख़बर है दोस्तों अगर ऐसा होता है फाइनली और दूसरी चो प्रमुख खबर यह है कि जूनियर असिस्टेंट के 4000 पदों का विज्यापन इसके बारे में चर्चा हुई थी पालिवाल जी ने एक इंटर्वी में कहा था कि अगस्त के म कि यूपिट्र पहले सी हमेशा बदलता रहता है कभी कुछ कभी कुछ कहता है तो अभी जो सुत्रों से ख़बर मिली है कि जिस दिन यह अनुप चंद्र पांडे जो सच्ची हों उत्रप्रदेश सरकार के इनके साथ में आयोग के कर्मचारियों के बैठा कुई थी आप लो यह चर्चा हुई कि जूनियर असिस्टेंट का विग्यापन पहले आएगा तो दोस्तों अब जूनियर असिस्टेंट का जो विग्यापन है यह अगस्त के लास्ट में याने की 25 अगस्त के बाद किसी भी समय आ सकता है तो ठीक है दोस्तों यह तो बड़ी गुड नीउस है आप लोग किले विडियो दोस्तोंं सब्सक्राइब कर लीजिए प्रक्राइब करने के लिए आप लोग इस चमrion से जूड़े रहें बहुत बहुत धन् delic